aaj main batane wala hun ki Dream11 team Kaise banaye jitne ke liye. Kehne ka matlab hai ek aisa team banana hai jo ki match Jeet sake aur paid contest mein jo bhi winning amount decide kiya gaya hai wo aapko mil sake. Kyunki agar aapko match jeetna hai to ek achcha team aapko banana ज़रूरी है जो आपके लिए अच्छा स्कोर करे, आपको अच्छा पॉइंट दिलाए। क्योंकि जिस भी कॉन्टेस्ट में आप ज्वाइन करोगे और उसमें जितने भी लोग ज्वाइन करेंगे, जितने भी टीम पार्टिसिपेट करेंगे, उसमें सबसे अच्छा टीम आपका होगा जो सबसे ज़्यादा पॉइंट लाएगा। और पॉइंट लाएगा तो रैंक वन आएगा और रैंक वन आएगा तो आपको इनाम की राशि मिलेगी। अब रैंक वन पर जितना इनाम होगा, चाहे लाख रुपया हो, चाहे दस हज़ार हो, चाहे एक हज़ार हो, जो भी अमाउंट हो वो आपको मिल सके। तो अच्छा टीम हम कैसे बना सकते हैं? अगर हम क्रिकेट का बात करें तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपको डेली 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 न्यूज़ देखना। अभी मैं टीम के बारे में बताऊंगा टीम कैसे बनाना है, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो बता रहा हूँ। एक वेबसाइट में आपको दिखा रहा हूँ, सर्च करोगे गूगल पर कि क्रिक बज, इस वेबसाइट मिलेगा। इस पर बहुत सारे न्यूज़ आते हैं क्रिकेट से रिलेटेड। डेली डेली आप इसको पढ़ो, समझो, सीखो, क्योंकि इससे आपको पूरे प्लेयर का परफॉर्मेंस समझ में आएगा। हर एक टीम के बारे में, यहाँ प्लेयर्स के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में बताया जाता है। अगर आप जीतना चाहते हो तो थोड़ा सा आपको समय तो खर्च करना पड़ेगा, थोड़ा सीखना पड़ेगा। यहाँ न्यूज़ पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, आपको इतना नॉलेज हो जाएगा, इतना नॉलेज हो जाएगा कि टीम बनाना आपके लिए चुटकियों खेल हो जाएगा। वो अच्छा अच्छा प्लेयर को सिलेक्ट कर पाओगे। ठीक है, तो ये न्यूज़ यहाँ से देखना है। टीम बनाते समय आपको कौन-कौन सा बात का ध्यान रखना है उसको समझाने के लिए हम Dream11 के एप्लीकेशन पर चलते हैं। यहाँ से Dream11 ओपन करते हैं एप्लीकेशन। यहाँ से एक मैच आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ सारा मैच दिखाई देता है। एक मैच है आपका BLS और डबल एस सी एस, मैच को ही हम ओपन करते हैं। अब ये सब देख रहे हैं पेड कॉन्टेस्ट है, इसमें पार्टिसिपेट करना है तो टीम बनाना पड़ेगा। आप मल्टीपल टीम भी बना सकते हो कॉन्टेस्ट में ज्वाइन करने के लिए। यहाँ सबसे पहला टीम हम बनाते हैं क्रिएट करके। अब यहाँ पर जो है wicket keeper, batsman, allrounder, bowler शब्द है, तो यहाँ विकेट कीपर के अंदर में है। तो यहाँ देखिए सबका क्रेडिट नंबर लिखा हुआ है। हर एक प्लेयर को क्रेडिट मिलता है उनके परफॉर्मेंस के अनुसार। जिसका अच्छा परफॉर्मेंस होता है उसका क्रेडिट भी थोड़ा ज़्यादा रहेगा। अब यहाँ पर देखिए जो है ना सिलेक्टेड बाई है, जो लोग भी इसमें टीम बना रहे हैं और प्लेयर को सेलेक्ट किए हैं वो सब दिखा रहा है यहाँ पर। जैसे कि यहाँ पर देखिए सिलेक्टेड बाई 91.41%, मतलब कि आपके जैसे ही बहुत सारे लोगों ने इनको सेलेक्ट किया है। तो मान लीजिए हम इनको सेलेक्ट कर लें, 91% लोगों को किया तो आप सोचोगे कि भाई चलो ठीक है इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अब बैटमैन में चलते हैं, ठीक है, बैटमैन में चलते हैं। यहाँ पर भी सबका सिलेक्टेड बाई है, ठीक है। हम अभी रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हैं कुछ भी, लेकिन बता रहे हैं कि कौन-कौन सा इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है, ठीक है। और यहाँ पर दिखा रहा है सिलेक्टेड का मतलब कि इतने लोगों ने, हमारे जैसे लोगों ने सेलेक्ट किया है, तो हम भी देखा देखी कर रहे हैं, है ना, इसको देख के हम इसको सेलेक्ट कर रहे हैं। मान लीजिए ऑलराउंडर में चलते हैं, ऑलराउंडर में चलते हैं तो यहाँ पर भी बहुत सारे लोग हैं, इनको भी यहाँ पर हम सेलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद बॉलर में चलते हैं, यहाँ पर भी हम इस तरह से सेलेक्ट कर लेते हैं। ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट करना है, हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम लोग गलती यही करते हैं कि देखा देखी करते हैं। आपको ऐसे प्लेयर सेलेक्ट करने हैं जिनको बहुत सारे लोगों ने नहीं चुना है और वो खेल खेले भी। ऐसा नहीं कि आप ऐसा प्लेयर चुन लीजिए कि वो मैच में खेले नहीं, खेलना बहुत ज़रूरी है, तभी तो आपको पॉइंट मिलेगा, ठीक है। दो चार प्लेयर पांच प्लेयर आप अगर चुन रहे हो सिलेक्टेड बाई देख कर तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे प्लेयर भी आपको बढ़िया वाले रखने होंगे जो कि खेलें और अच्छा पॉइंट भी बनाएं, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस करें। क्योंकि अगर आप कुछ अलग रखोगे, कुछ रखोगे तो मान लीजिए अगर आपका किस्मत पलटा और जिन लोगों ने भी एक ही प्लेयर को बहुत सारे लोगों ने चुना हुआ है और आपने नहीं चुना हुआ है, आपने किसी और का लिया हुआ है और उसका अच्छा पॉइंट आ गया, तो समझ लीजिए कि आपका किस्मत चमक जाएगा और आप जीत सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल तो हम इसी को लेके चल रहे हैं और नेक्स्ट करते हैं यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर कर देते हैं क्लिक करके। यहाँ पर देखिए कैप्टन को मिलता है दो गुना पॉइंट, वाइस कैप्टन को मिलता है डेढ़ गुना पॉइंट। तो आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन में भी ऐसा चुनाव करना है जिनको कम लोगों ने सेलेक्ट किया हो। ज़्यादातर लोग गलती ही करते हैं। अब देखिए यहाँ परसेंटेज कैप्टन है ना, तो इसको जो है ना आप देखोगे तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, ये जो है जे यूजीन, इसको 31% लोगों ने चुना है, एस मेसमैन को 19% लोगों ने चुना है। तो इस तरह से रहता है। तो आपको कैप्टन देखना है, उन लोगों को बनाना है जिनका, जिनको कम लोगों ने सेलेक्ट किया हो और अच्छा परफॉर्मेंस भी हो, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए हम जे एंटोनी, इनका पॉइंट भी है 40 और कम लोगों ने सेलेक्ट किया है, सात ही परसेंट किया है, तो हम इनको बना लेते हैं, ठीक है। उसी तरह वाइस कैप्टन में भी देखिए 13% लोगों ने जो है यहाँ पर जे युगिन को वाइस कैप्टन बनाया हुआ है। यहाँ पर 23% लोगों ने, इसको हम करते हैं ऊपर में, तो यहाँ देखिए 23% लोगों ने एस मेसमैन को वाइस कैप्टन बनाया है। तो यहाँ पर भी हमको यही काम करना है कि ऐसे व्यक्ति को बनाना है यहाँ पर वाइस कैप्टन जो कि जिनका कम लोगों ने लिया हो, सेलेक्ट किया हो और उनका पॉइंट भी अच्छा हो।
समझे? तो यहाँ पर अगर हम चलें तो देखिए यहाँ केवल दस परसेंट, यहाँ पर देखिए इससे भी अच्छा ये है, इनका पॉइंट भी अच्छा है। और यहाँ पर जो है एन रोसमोन, इसको हम बनाए क्योंकि इनको कम लोगों ने लिया हुआ है। कहने का मतलब समझ लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं जीत ही जाइएगा आप, कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन सोचिए कि अगर आप कुछ अलग प्लेयर्स लेते हो और किसी दिन वो प्लेयर अच्छा नहीं खेले जिनको बहुत सारे लोगों ने चुना हुआ है, ठीक है, तो उस दिन अगर आपका द्वारा चुना गया प्लेयर अच्छा खेल ले, क्योंकि कम लोगों ने चुना है उसको बहुत, तो समझिए कि आपको जीतने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वैसा प्लेयर को सिलेक्ट कर लीजिएगा जो कि खेले ही नहीं। खेलना बहुत ज़रूरी है, नहीं खेलेगा तो फिर पॉइंट नहीं मिलेगा। तो ये काम करना है आपको और सेव कर लेना है। इस तरह से यहाँ से सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद जो है टीम तो बन गया है, माई टीम को एक बार क्लिक करिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो है ना आपको यहाँ पर देखिए इसके ऊपर में क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद जो है आपको क्या करना है कि यहाँ देखिए बैकअप, ये आपका टीम तो बन ही गया जो आप चुने हो। अब बैकअप को क्लिक कर लेना है। बैकअप बहुत ज़बरदस्त फीचर है। यहाँ से आपको चार गो backup B one, B two, B three, B four select कर लेना है। कोई भी अच्छा देख देख के सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ से। अभी मैं रेंडमली सेलेक्ट कर रहा हूँ चार लोगों को। चार लोगों को सेलेक्ट कर लिया हमने यहाँ से और इसको हम सेव कर देंगे। इसका मतलब ये होता है कि अगर जो ग्यारह प्लेयर आपने सेलेक्ट किया है, अगर उसमें से कोई मान लीजिए आपका किस्मत ख़राब हुआ, कोई नहीं भी खेलेगा, तो जो आपने बैकअप लिया हुआ है ऑटोमेटिकली इसमें से वो चूज होके आपके टीम में चला जाएगा। इसीलिए बैकअप रखा जाता है। अगर ग्यारह अगर खेलेगा तो सही है, नहीं खेलेगा तो बैकअप में से ये चार प्लेयर जो सिलेक्ट किया उसमें से वो आपके टीम में जुड़ जाएगा। इसको सेव कर दीजिए यहाँ से, ठीक है। इस तरह से अगर आप काम करोगे, ये आपका टीम बन गया, अब मैच स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। मैच जब स्टार्ट होगा टाइम होने के बाद, तो फिर जो है इससे आपको ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। कहने का मतलब है कि थोड़ा सा टीम जो है आप अलग रखने की कोशिश कीजिए, और जिनको बहुत ज़्यादा लोगों ने लिया हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप वो भी लीजिए जो कि बहुत सारे लोगों ने लिया है, लेकिन कुछ कुछ एक दो प्लेयर को आप ऐसा लीजिए अपने मन से बढ़िया, जो कि और किसी ने बहुत कम लिया हो उसको, और फिर खेलिए। और कैप्टन और वाइस कैप्टन को बिल्कुल होशियारी के साथ बनाइए, क्योंकि बिल्कुल आपका किस्मत ये दोनों बदल सकते हैं, क्योंकि पॉइंट बिल्कुल दुगना हो जाता है और डेढ़ गुना हो जाता है। ऐसे खेलोगे तो आपका जो टीम बनेगा वो बहुत बेहतर होगा और बिल्कुल जीतने के लिए आप योग्य हो जाओगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही बार आप एक ही मैच में आप जीत जाओ, हो सकता है करते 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 कोई ना कोई मैच में आप यहाँ पर जीत सकते हो, गारंटी नहीं है, लेकिन कोशिश आप कर सकते हो। अगर आपको Dream11 में ज्वाइन करना है तो आपको मेरा रेफरल कोड मिल जाएगा video के डिस्क्रिप्शन में। और रउरा लोगों के कोनो क्वेश्चन बा तो कमेंट करें, video बनावल जाए। जय हिंद।